मैं अशोक गुप्ता, Samridh Bharat News. आज हमारे साथ बहुजन समाज पार्टी के मुख्य सेक्टर संयोजक आजमगढ़ वाराणसी मंडल महंत डॉक्टर अवधेश चंद्र भारद्वाज जी हमारे साथ मौजूद हैं। आइए आपसे जानते हैं आगामी दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव को लेकर बहुजन समाज पार्टी की क्या रणनीति है। हाँ जी,
सबसे पहले Samridh Bharat के दर्शकों को, सर्व समाज को मैं जय भीम, जय भारत, जय परशुराम कहते हुए दो हज़ार बाईस की जो हमारी रणनीति है वो एकदम क्लियर है, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय। बहन जी द्वारा चार चार बार मुख्यमंत्री रही, कानून व्यवस्था पर उन्होंने क्या कार्य किया, सर्व समाज के सम्मान, स्वाभिमान और उसे उसके लिए उन्होंने बहन जी ने रोजगार के संदर्भ में क्या किया। बहन जी ने रोजगार के संदर्भ में अट्ठासी हज़ार शिक्षकों की भर्ती किया, बानवे हज़ार शिक्षकों का नया सृजित पद उन्होंने किया। उसके अलावा इकतालीस हज़ार कांस्टेबल की भर्ती की। ए टी एस का उन्होंने आतंकवाद से निपटने के लिए गठन किया। दो दो होम्योपैथिक कॉलेज का उन्होंने निर्माण कराया, छह विश्वविद्यालयों का निर्माण कराया, कितने अस्पताल, पाँच हजार प्राथमिक विद्यालयों का उन्होंने निर्माण किया। किसानों के गन्ना मूल्य को एक सौ पच्चीस रुपये से ढाई सौ रुपये किया। इस प्रकार बहन जी की तमाम किए हुए ऐसे विकास कार्य हैं सर्व समाज के लिए। मान्यवर काशीराम शहरी विकास योजना के अंतर्गत लोगों को आवास आवंटित किया, बालिका समृद्धि योजना के तहत, वृद्धा पेंशन के तहत। इस प्रकार समाज में हर जाति, हर समुदाय, हर लोगों के लिए जो उन्होंने विकास कार्य किया वही जन जन तक पहुंचाना है और यही हमारी नीति रीति।
योगी जी का कहना है कि उन्होंने रोजगार दिया है और विकास किया है।
जहाँ तक योगी जी का कहना है रोजगार दिया, रोजगार तो एकदम नहीं दिया, बल्कि रोजगार छीन गए लोगों के, रोजगार ले लिया गया, रोजगार विहीन हो गए, लोगों के व्यापार ठप हो गए, प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले तमाम कोरोना काल में बेघर हो गए, और उन्होंने कहा कि रोजगार दिया, रोजगार दिया नहीं। जहाँ तक विकास कार्य की बात है, उन्होंने विकास क्या किया? विकास यही किया है, नफरत किया है, एक जात से दूसरे जात को दूर किया है, जाति उन्माद पैदा किया है, कहीं धर्म के नाम पर, कहीं मजहब के नाम पर, कहीं पोशाक के नाम पर। ये इसके अलावा और कुछ विकास उत्तर प्रदेश में हमें तो नहीं दिखाई देता।
किसान आंदोलन को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं?
किसान आंदोलन पर बहन जी की नीति, नियत, स्थिति एकदम स्पष्ट है, किसानों के साथ है। जो किसान के हित में वो बिल नहीं है, उसके पक्ष में बहन जी नहीं है और निश्चित रूप से हम किसानों के साथ हैं, किसान के संघर्षों में उसके साथ हैं, क्योंकि किसान हमारे राष्ट्र के निर्माण में वह एक मुख्य घटक है। किसान हमारा अन्नदाता है, आदरणीय है, अनुकरणीय है। निश्चित रूप से बहन जी दो हज़ार बाईस में उत्तर प्रदेश की जब मुख्यमंत्री होंगी तो किसान के हित की बात एकदम होगी और इस प्रकार के शायद इस प्रकार के किसी कानून को लागू बहन जी नहीं होने देंगी जो किसानों के हित में न हो।